गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम मैथ्स का चैप्टर तीन, कुछ लेना कुछ देना का चैप्टर कंटिन्यू करेंगे जहाँ हमने छोड़ा था। तो शुरू करते हैं। मेरी खाने की चीजें ढूंढो, पहुंचो किट्टू के घर और ढूंढो जवाब। सुनो एक मजेदार बात, माँ ने मुझे बताया कि कुछ कमरों में बढ़िया बढ़िया मिठाइयाँ हैं। इन कमरों को खोजने में मेरी मदद करो। कमरा संख्या या संख्याओं पर निशान लगाते जाओ। पहला क्या दिया है? चौंतीस में से दस कम डैश होगा। थर्टी फोर में से दस कम क्या होगा? हम इसे कैसे सॉल्व करेंगे? इसमें बोला है थर्टी फोर में से दस कम होगा, तो हमें थर्टी फोर में से दस को कम करना है। तो हम इसे कैसे करेंगे? थर्टी फोर में से टेन को कम कर देंगे, घटा देंगे। और हमेशा एक बात याद रखना, चाहे हम जोड़ें चाहे हम घटाएं, हमेशा दाईं तरफ के नंबरों से हम ये शुरू करेंगे। दाईं तरफ तरफ दाईं तरफ के नंबरों को जोड़ेंगे, अगर घटाना है तो दाईं तरफ के नंबरों से शुरू करके घटाएंगे। जैसे चार, चार में से जीरो के कितना बचा? चार। अब हम बाईं तरफ वाले को करेंगे, ये तीन और एक को, तीन में से एक गए कितने बचा? दो, तो कितना आया? ट्वेंटी फोर, चौबीस। तो थर्टी फोर में से दस कम कितना होगा? ट्वेंटी फोर, चौबीस। तो हम यहाँ क्या लिख देंगे? थर्टी फोर में से टेन कम ट्वेंटी फोर होगा। अगला देखते हैं, फिफ्टी थ्री में से ट्वेंटी माइनस मतलब कम करने हैं। फिफ्टी थ्री में से ट्वेंटी को हमें कम करना है। तो अब हमें फिफ्टी थ्री में से fifty three minus twenty is equal to क्या आएगा यहाँ पर हमें फाइंड करना है। तो हम इसमें फिफ्टी थ्री में से ट्वेंटी माइनस करेंगे, कम करेंगे। फिफ्टी थ्री में से ट्वेंटी कम करेंगे। हमेशा इस तरफ से चालू करते हैं, दाईं तरफ से। तो तीन में से जीरो गया, कितना बचा? तीन। और पांच में से दो गए, कितना बचा? तीन। तो यहाँ पर कितना आ जाएगा? थर्टी थ्री। तो फिफ्टी थ्री में से ट्वेंटी गए तो कितना बचा वहां? थर्टी थ्री। अगला है थर्टी वन में से इलेवन ज्यादा क्या होगा? थर्टी वन से इलेवन, इकतीस से ज्यादा, मतलब इकतीस से ज्यादा है तो हम इकतीस में ग्यारह को जोड़ देंगे तो क्या होगा? तो हमें बताना है थर्टी वन से ग्यारह ज्यादा, इकतीस से ग्यारह ज्यादा। तो इकतीस से ज्यादा बोला है, ज्यादा का मतलब इसे हम जोड़ देंगे। तो इकतीस में हम ग्यारह को जोड़ देंगे और हम इसमें भी यहाँ दाईं तरफ से शुरू शुरू करेंगे। एक और एक दो, तीन और एक चार, तो बयालीस। इसका आंसर फोर्टी टू। तो इसमें क्या भर देंगे? इकतीस से ग्यारह ज्यादा मतलब फोर्टी टू, बयालीस। और फिर अब हम इसमें फोर्टी टू ढूंढ कर कलर कर देंगे। तो ये है, इसको हम कलर कर देंगे।
ऐसे। अब अगला देखते हैं। छियासठ में से ग्यारह कम, सिक्सटी सिक्स में से इलेवन कम करना है। कम में क्या करते हैं हम? घटा देते हैं। तो सिक्सटी सिक्स में से ग्यारह हमें कम करना है। सिक्सटी सिक्स में से कम को क्या करेंगे? घटा देंगे। तो अब यहाँ से शुरू करेंगे। छह में से एक गया कितना बचा? पाँच। यहाँ से फिर छह में से एक गया कितना बचा? पाँच। तो कितना आया? पचपन, फिफ्टी फाइव। तो क्या बचा यहाँ पर? Fifty five. अब हम इसमें क्या करेंगे? फिफ्टी फाइव में रंग देंगे, कलर करेंगे। तो फिफ्टी फाइव का है? ये रहा। ऐसे जो जो आंसर आएगा हम उस आंसर को इस नंबर में ढूंढ के उसमें कलर कर देंगे। अब अगला बोला है sixty two plus thirteen is equal to बासठ प्लस तेरह कितना होगा? सिक्सटी टू प्लस थर्टीन। तो sixty two plus thirteen, sixty two में तेरह को जोड़ देंगे। प्लस इस साइन का मतलब होता है जोड़ना और इस साइन का मतलब होता है घटाना इसका। तो हमें सिक्सटी टू में तेरह को जोड़ना है, थर्टीन को। तो दो और तीन, two two plus three five और सिक्स प्लस वन सेवन, तो सेवेंटी फाइव। तो हम यहाँ पर sixty two plus thirteen seventy five. अब हम इसमें भी सेवेंटी फाइव को ढूंढ के इसमें कलर कर देंगे। तो सेवेंटी फाइव का है ये रहा, इसमें हम कलर कर देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में eighty nine plus twenty three, eighty nine से ट्वेंटी थ्री कम क्या होगा? एटी नाइन में से ट्वेंटी थ्री कम करेंगे तो क्या होगा? तो अब हमें बोला उन्यासी में से तेईस कम, एटी नाइन में से तेईस कम, कम मतलब घटा देंगे। तो एटी नाइन में से उन्यासी में से तेईस ट्वेंटी थ्री कम, तो नौ में से तीन गए कितना बचा? छः। आठ में से दो गए कितना बचा? छः। तो कितना आ गया? सिक्सटी सिक्स। तो हम यहाँ क्या लिख देंगे? Sixty six. एट्टी नाइन में से तेईस कम सिक्सटी सिक्स। अब हम इसमें सिक्सटी सिक्स ढूंढ के कलर कर देंगे। तो सिक्सटी सिक्स का है ये रहा, तो इसको कलर कर देंगे। अगला देखो क्या बोला है, दस से चालीस ज्यादा, मतलब दस में चालीस ज्यादा, तो हम ज्यादा का मतलब जोड़ देंगे। तो दस में चालीस को जोड़ेंगे तो क्या आएगा? पचास। देखो कैसे, टेन से फोर्टी ज्यादा, तो ज्यादा का मतलब जोड़ देंगे, तो दस में फोर्टी जोड़ देंगे। Zero plus zero zero, one plus four five, fifty answer आ गया, पचास।
क्या आंसर आ गया? फिफ्टी। तो हम इसमें दस से चालीस ज़्यादा पचास। अब हम इसमें कलर कर देंगे फिफ्टी ढूंढ कर। तो ये रहा फिफ्टी इसमें, इसको हम कलर कर देंगे। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अट्ठाईस में नौ जोड़ने से डैश आएगा। अट्ठाईस में नौ, ट्वेंटी एट में नौ, नाइन को जोड़ना है। तो जोड़ेंगे कैसे? तो इसमें बोला है ट्वेंटी एट में नौ को जोड़ना है। तो ट्वेंटी एट में नौ को जोड़ देंगे। अब ये है ना हमारे हासिल वाले सवाल आ गए हैं। मतलब अगर यहाँ एक डिजिट होता है, फाइव होता है तो हम फाइव लिख देते हैं। अगर जब इलेवन और सेवनटीन आएगा तो हम कैसे करेंगे देखते हैं। पहले हम दाई तरफ़ को जोड़ लेंगे। आठ और नौ को अगर हम जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा? सेवनटीन, सत्रह। अब सत्रह का सात इधर आ जाएगा और जो वन होता है वो हम यहाँ पर कैरी ले लेंगे, हासिल ले लेंगे। तो वन है वो कहाँ पहुँच जाएगा? जो दाई तरफ़ नंबर है उसके ऊपर हासिल लग जाएगा। सेवनटीन का वन इधर आ गया और सात इधर। अब हम हासिल को और दो को जोड़ देंगे तो कितना हो गया? थर्टी सेवन। तो इसका आंसर क्या है? थर्टी सेवन। इसमें हम क्या करते हैं, अगर दो डिजिट नंबर आ जाते हैं जब, जैसे टेन हो गया, इलेवन हो गया, ट्वेल्व, इसके बाद जितने भी, तो हम क्या करते हैं, जो एक होता है हम उसको, जो हमारा पहला नंबर होता है हम उसको क्या करते हैं, हासिल दे देते हैं दूसरे वाले नंबर को, और दू, जो दूसरा नंबर होता है हम उसे यहाँ लिख देते हैं। जैसे सेवनटीन का पहला नंबर वन इधर आ गया और सात इधर आ गया, फिर हम इन्हें इन दोनों को जोड़ दिया, कितना आ गया? थर्टी सेवन। तो ट्वेंटी एट में नौ को जोड़ने से क्या आया था? थर्टी सेवन। अब हम इसमें थर्टी सेवन को ढूंढ के इस बॉक्स को कलर कर देंगे। ये रहा थर्टी सेवन, ऐसे ऐसे कलर कर देंगे। अब नेक्स्ट देखते हैं, नौ और चौवालीस का जोड़ डैश होगा। नाइन और फोर्टी फोर का जोड़, जोड़ मतलब जोड़ देंगे तो क्या होगा देखते हैं। नौ और फोर्टी फोर नाइन और फोर्टी फोर का जोड़, जोड़ मतलब जोड़ देंगे, ऐड कर देंगे, प्लस कर देंगे। तो फोर्टी फोर में नौ को जोड़ देंगे। नौ, चार और नौ कितना होगा? पहले दाईं तरफ़ से शुरू करेंगे। थर्टीन, तो थर्टीन का जो वन है वो इधर आ जाएगा, हासिल ले लेंगे और तीन इधर आ जाएगा। अब हम इस हासिल और इस चार को जोड़ देंगे तो चार और एक पांच, तो कितना आ गया? फिफ्टी थ्री। जैसे हमने थर्टीन का एक यहाँ पर कैरी कर लिया, मतलब हासिल दे दिया इसको, तो अब इसको और इसको जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा? फाइव। तो पूरा आंसर कितना आ गया? फिफ्टी थ्री। तो नौ और नाइन और फोर्टी फोर का जोड़ कितना होता है? फिफ्टी थ्री। अब हम यहाँ फिफ्टी थ्री के बॉक्स को ढूंढ के उसको कलर कर देंगे। फिफ्टी थ्री का है ये रहा।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 98 में से 34 कम करने पर डैश होगा, मतलब 98 में 34 को कम करेंगे, घटा देंगे तो क्या होगा हमें बताना है। तो 98 में से 34 कम करने हैं, मतलब घटा देने हैं। तो 98 में से 34 कम कर देना, घटा देने हैं। यहाँ से शुरू करेंगे दाईं तरफ से। 8 में से 4 गया कितना बचा? 4, और 9 में से 3 गया कितना बचा? 6। तो 64 क्या आएगा हमारा आंसर। तो 98 में से 34 कम करने पर क्या आया था हमारा आंसर? 64। तो अब हम 64 का बॉक्स ढूंढ के इसमें कलर कर देंगे। 64 कहाँ है? ये रहा। अब नेक्स्ट देखते हैं। 4 और उससे 37 ज्यादा डैश हो जाएगा। 4 और 34 और 37 ज्यादा। अब यहाँ पर आ गया ना ज्यादा, ज्यादा को क्या करते हैं हम? जोड़ देते हैं। तो चार में फोर में 37 को हम जोड़ देंगे। तो 4 और उससे 37 ज्यादा, ज्यादा मतलब जोड़ेंगे। तो 4 और क्या बोला है? 37, 37। हम इसे रिवर्स में लिखते हैं, ऐसे नहीं लिखेंगे हम इसे, ऐसे लिखते हैं। 37 छोटा नंबर है तो नीचे लिख देते हैं 4। अब हम इसको जोड़ देंगे क्योंकि ज्यादा है। तो यहाँ से करते हैं दाईं तरफ से, 7 और 4 कितना होगा? 11। तो 11 का एक यहाँ आ जाएगा हासिल और एक इधर आ जाएगा। फिर हम इस हासिल और 3 को जोड़ देंगे, 3 और 1 4, तो कितना हो गया आंसर? 41। तो 4 4 और उससे 37 ज्यादा कितना होगा? 41। तो हम 41 के बॉक्स को ढूंढ के इसमें कलर कर देंगे। 41 का है ये रहा। अब नेक्स्ट देखते हैं लास्ट क्वेश्चन। 83 में से 35 निकाल देने पर हमें डैश मिलेगा। मतलब 83 में से 35 निकाल देंगे, निकालने का मतलब कम कर दिया, कम करेंगे तो 83 में से 35 को कम कर देंगे, मतलब माइनस कर देंगे, तो हमारा आंसर आ जाएगा। अब इसमें हमें बोला 83 में से 35, 35 निकाल देने पर हमें हम डैश मिलेगा, हमारा आंसर मिलेगा। तो निकालना, निकालने का मतलब क्या होता है? कम कर देना, कम मतलब माइनस कर देंगे, घटा, घटा देंगे। तो 83 में से 35 कम कर देंगे, अब तीन में से पाँच नहीं जा सकता क्योंकि तीन तो छोटा और पाँच बड़ा है तो हम क्या करेंगे? इस आठ से थोड़े ले लेंगे, क्योंकि अब ये तीन तो छोटा है, तीन तो छोटा है पाँच से तो तीन में से पाँच तो जा नहीं सकता तो हम इस आठ से एक नंबर ले लेंगे। तो इसके पास अभी तीन है, अब इस आठ से एक नंबर ले लिया तो कितना हो गया? इससे एक नंबर ले लिया तो इसके पास सात बचे और इसको हमने एक दे दिया तो इसके पास तेरह हो गए। तो हमने एक इसको दे दिया तो इसके पास तेरह हो गए और इससे हमने एक कम कर दिया तो इसके पास सात हो गए। अब तेरह में से पाँच जा सकते हैं तो तेरह में से पाँच जाएँगे तो कितना बचेगा? तो तेरह में से पाँच जाएँगे तो कितना बचेगा? आठ। और सात में से तीन जाएँगे तो कितना बचेगा? चार। तो कितना कितना आंसर आ गया? Forty eight. हमें कुछ नहीं करना होता इसमें। अगर हमारा नंबर छोटा है नीचे वाले नंबर से तो हम दूसरे वाले नंबर से एक नंबर ले लेते हैं। तो हम वही जो जैसे तीन है तो तीन के आगे एक लगा देंगे। अगर यहाँ चार होता तो जैसे देखो यहाँ पर अगर एट्टी फोर होता और यहाँ नीचे लिखा हो थर्टी फाइव, अब भी हम नहीं इसे काट सकते क्योंकि ये नंबर छोटा है और ये बड़ा है तो हम इससे ले लेंगे। इस एट से हम ले लेंगे। तो एट के, एट से हमने एक ले लिया तो इसके पास तो सात बच गए और इसके पास चार थे तो इससे इससे इसने एक ले लिया तो इसके पास चौदह हो गया। ऐसे इसमें हमने करा है। तो इसका आंसर क्या हो गया? Forty eight. तो इसका आंसर हो गया थर्टी थ्री में से एट्टी थ्री में से थर्टी फाइव निकाल देंगे तो इसका आंसर हो जाएगा फोर्टी एट। अब हम फोर्टी एट का बॉक्स ढूंढ के उसको कलर कर देंगे। फोर्टी एट ये रहा, ये। तो हमारा चैप्टर अभी यहाँ से पूरा होता है। नेक्स्ट हम अगली वीडियो में देखेंगे।